Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 9th की beehive बुक से सेकंड चैप्टर की स्टोरी को। तो देखिए, चैप्टर का नाम है the sound of music. दो पार्ट हैं यहाँ पर, तो हम पहले आज फर्स्ट पार्ट को पढ़ने वाले हैं और आने वाली वीडियो में हम सेकंड पार्ट को भी करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर जो हमारा फर्स्ट पार्ट है वो इवलिन ग्लीनी के बारे में है। Evelyn Glennie listen to sound without hearing it, ये हमारी स्टोरी का टाइटल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। काफ़ी इन्फॉर्मेटिव पोएम स्टोरी है ये और इससे इंस्पिरेशन भी काफ़ी मिलती है। तो यहाँ पर जो इवलिन है वो एक बहरी लड़की होती है। ऐसा नहीं है कि वो जन्म से बहरी होती है और बाद में उसे दिखाई भी नहीं देता है। ये ग्रेजुअली होता है, धीरे धीरे उसके साथ होता है कि उसका जो नर्व होता है वो डैमेज हो जाता है। उसे बहुत सारी ऐसी चीज़ों को फेस करना पड़ता है जो नहीं होनी चाहिए, लेकिन वो गिव अप नहीं करती है अपनी लाइफ में, वो आगे बढ़ना चाहती है और वो आगे बढ़ती भी है। बहुत सारे अवार्ड्स उन्हें मिलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टोरी को और जानते हैं उनके बारे में। बिफोर यू रीड, सबसे पहले हम जानेंगे इसके बारे में। God may have taken her hearing but he has given her back something extraordinary. तो देखिए, यहाँ पर जो नैरेटर है वो कहते हैं कि भगवान ने उनके सुनने की क्षमता को छीन लिया था, लेकिन उन्हें वापस में क्या दे दिया, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दे दिया था। व्हाट वी हियर, जो चीज़ हम सुनते हैं, सी फील्स, वो उसे महसूस करती थी, for more deeply than any of us, मतलब किसी से भी ज़्यादा डीपली वो उसे महसूस करती थी। That is why she expresses music so beautifully, और यही कारण था कि वो म्यूज़िक को इतना ब्यूटीफुली एक्सप्रेस करती थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जानते हैं स्टोरी के बारे में। Rush hour crowd jostled for position on the underground train platform. तो देखिए, स्टोरी जो स्टार्ट हो रही है वो अंडरग्राउंड प्लेटफॉर्म से स्टार्ट हो रही है और काफ़ी ज़्यादा भीड़ भाड़ थी वहाँ पर, हर कोई धक्का मुक्की कर रहा था प्लेटफॉर्म पर। A slight girl looking younger than her 17 years was nervous yet excited as she felt the vibration of the approaching train. तो देखिए, वहाँ पर एक लड़की भी खड़ी हुई थी जो काफ़ी पतली सी लड़की थी, स्मॉल एंड थिन होता है स्लाइट का मतलब है, काफ़ी छोटी सी और पतली सी लड़की थी और वो जो है सत्रह साल की थी, लेकिन वो उससे कम एज की लग रही थी। काफ़ी नर्वस भी थी, एक्साइटेड थी जब उसने ट्रेन की आने की वाइब्रेशन को सुना। उस समय पर वो काफ़ी नर्वस थी और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। It was her first day at the prestigious Royal Academy of Music in London and daunting enough for any teenager fresh from the from a Scottish farm. तो देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि वो जो है उनका पहला दिन था Royal Academy of Music in London में, वो पहला दिन था उनका, और कोई भी टीनेजर जो है वहाँ पर इस तरह से नर्वस हो सकता है, डर सकता है। But this aspiring musician musician faced a bigger challenge than most. She was profoundly deaf. तो देखिए वो जो है पूरी तरह से क्या थी, पूरी तरह से डीफ थी, यानी कि वो बहरी थी, लेकिन उसके साम उसे जो है चुनौती का सामना करना था। क्यों? क्योंकि वो चाहती थी कि वो एक बहुत बड़ी संगीतज्ञ बने, इसलिए उसे बहुत बड़ी चुनौती का सामना करना था, क्योंकि वो एक वो बहरी भी थी इसलिए। Evelyn Glennie's loss of hearing had been gradual. तो देखिए जो इवलिन ग्लेनी है उनका जो हियरिंग लॉस ऑफ हियरिंग है, यानी कि उनके जो सुनने की क्षमता है वो धीरे धीरे होती है, ऐसा नहीं है कि वो जन्म से ही बहरी थी, ऐसा नहीं था। तो देखिए her mother remembers noticing something was wrong when the eight year old Evelyn was waiting to play the piano. तो देखिए वो कहती हैं कि वो कब नोटिस होता है उन्हें, कब उन, उन पर ध्यान पड़ता है कि उन्हें सुनाई नहीं देता, जब वो आठ साल की थी और वेट कर रही थी वो पियानो को प्ले करने के लिए। दे कॉल्ड हर नेम, उसके नाम को बुलाया जाता है। शी डिड नॉट मूव, लेकिन वो वहाँ से नहीं चलती है। I suddenly realise she had not heard. तो यहाँ पर उनकी मदर कह रही है, कह रही है कि मुझे तभी रियलाइज़ हुआ कि वो सुन नहीं पाई, सुन नहीं सकती हैं वो। सेज इसाबेल ग्लिनी, जो कि उनकी मदर का नाम है। For quite a while Evelyn manage to conceal her growing deafness for friend and teachers. तो देखिए कुछ दिनों तक तो उन्होंने क्या किया, अपने टीचर्स से, अपने फ्रेंड से इस बात को छिपाने की कोशिश की कि उन्हें उनकी जो डीफनेस है वो बढ़ती जा रही है। But by the time she was eleven her marks had deteriorated and her head headmistress urged her parents to take her to a specialist. तो देखिए अब क्या होता है, जब वो ग्यारह साल की होने लगती हैं तो उनकी जो मार्क रिपोर्ट थी वो डाउन होने लगती है, उनके मार्क्स कम आने लगते हैं। तो जो उनकी हेड टीचर थी वो उसके पेरेंट्स को कहती हैं, सजेस्ट करती हैं कि वो किसी स्पेशलिस्ट को उसे दिखाएं। It was then discovered that her hearing was severely impaired as a result of gradual nervous damage. तो देखिए अब पता चलता है जब उनका टेस्ट होता है, उन्हें डॉक्टर को दिखाया जाता है कि उनकी जो सुनने की क्षमता है वो धीरे धीरे ख़त्म हो गई है और उनका जो नर्व है वो डैमेज हो गया है। They were advised that she should be fitted with hearing aids and sent to a school for the deaf. तो देखिए अब उनके पेरेंट्स को एडवाइस किया जाता है कि उन्हें एक सुनने का यंत्र आता है, मशीन आती है, वो उसे दी जाए और उसे एक ऐसे स्कूल में भेजा जाए जहाँ पर जो बहरे बच्चे हैं वो पढ़ते हैं। But Evelyn was not going, sorry sorry यहाँ पर लाइन मिस हो गई है। Everything suddenly looked back black says Evelyn. अब इल्विन कहती है कि अचानक से वो कहती हैं कि हर एक चीज़ उन्हें काली दिखाई देने लगी है। But Evelyn Evelyn was not going to give up, लेकिन इवलिन किसी भी चीज़ को लेकर गिव अप नहीं करने वाली थी, वो हार मानने वालों में से नहीं थी। She was determined to lead a normal life and pursue her interest in music. तो देखिए वो चाहती थी कि वो भी एक नॉर्मल सा जीवन जिए और उन्होंने जो है अपना इंटरेस्ट म्यूज़िक की तरफ बढ़ाना शुरू कर दिया। One day she notice a girl playing xylophone and decide that she wanted to play that she wanted to play it too. तो देखिए एक दिन वो एक लड़की को जिलोफोन को बजाते हुए देखती हैं तो वो डिसाइड कर लेती हैं, निश्चय कर लेती हैं और वो चाहती हैं कि वो भी उसे बजाएंगी। Most of the teachers discourage her but persuasionist Ron Ron Forbes spotted her potential. तो देखिए बहुत सारे जो टीचर्स होते हैं, उसके अध्यापक होते हैं, वो उसे डिस्करेज करते हैं, हतोत्साहित करते हैं, लेकिन उसके जो एक तबला वादक या फिर जो ढोल बजाने वाले थे जिनका नाम था रोन फोर्ब्स, वो उसकी जो पोटेंशियल है उसको भांप जाते हैं, उसके इरादे को समझ जाते हैं। He began to tuning two large drum in different notes. तो देखिए अब उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, उन्होंने दो ड्रम लिए और अलग-अलग नोट्स में उसको बजाना शुरू कर दिया। Does not listen through your ears he would say. उन्होंने कहा कि अपने कानों से इसे मत सुनो, try to sense it some other way. तो वो कहते हैं कि किसी और तरीके से इन्हें सेंस करना, इन्हें समझना सीखो। Says Evelyn. Suddenly I realize I could feel the higher drum from the waist up and the lower one from the waist down. तो देखिए वो कहती हैं, ऐसा कहने पर वो कहती हैं कि अचानक उन्हें महसूस होता है कि जो हायर ड्रम, यानी कि अलग, हमने ऊपर सुना दो अलग-अलग साउंड आ रही थी, जो हायर ड्रम था जिसकी आवाज़ थोड़ी ऊंची थी वो उन्होंने अपनी कमर के ऊपर वाले भाग से महसूस करना शुरू किया और जो लोअर टोन थी उसे उन्होंने अपनी कमर के नीचे वाले पार्ट से महसूस करना शुरू किया। Forbes repeated the exercise. अब फोर्ब्स ने बार बार इस चीज़ को रिपीट किया, साउंड को रिपीट किया। And soon Evelyn discovered that she could sense certain tones in different part of her body. और जल्दी ही जो इवलिन थी उन्हें पता चल गया कि वो सेंस कर सकती हैं इन नोट्स को अपनी बॉडी के अलग-अलग पार्ट से।
I had learned to open my mind and body to sound and vibration. वो कहती हैं कि मैंने अपनी माइंड को और अपनी बॉडी को खोलना सीख लिया था, क्या करने के लिए, वो जो वाइब्रेशंस थी उनको सुनने के लिए। The rest was sheer determination and hard working. अब उन्हें आगे क्या करना था, मतलब उन्होंने सीख तो लिया था, अब उन्हें करना था दृढ़ निश्चय और उन्हें करना था हार्ड वर्क, जिससे कि उन्हें सफलता मिल सके। She never look looked back from the point onward. तो देखिए वहाँ पर पहुंचकर उन्होंने फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। She toured the United Kingdom with the youth orchestra and by the time she was sixteen. तो देखिए अब वो यूनाइटेड किंगडम गई अपने ऑर्केस्ट्रा, ऑर्केस्ट्रा होते साजबाज के साथ वो यूनाइटेड किंगडम गई और उस समय तक वो सोलह साल की हो चुकी थी। She had decided to make music her life. उस समय उन्होंने निश्चय किया कि वो संगीत को ही अपना जीवन बनाएंगी। And audition for the Royal Academy of Music and score one of the highest mark in the history of the academy. और उन्होंने वहाँ पर ऑडिशन दिया और कौन से आ, स्कूल में, रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूज़िक में उन्होंने वहाँ पर ऑडिये ऑडिये ऑडिशन दिया और उन्होंने सबसे ज़्यादा मार्क हासिल किए उस एकेडमी की हिस्ट्री में, यानी कि अब तक किसी ने भी इतने ज़्यादा मार्क गेन नहीं किए थे। She gradually moved from orchestral work to solo performance. अब उन्होंने धीरे धीरे क्या मूव करना, किसकी तरफ मूव करना शुरू कर दिया, ऑर्केस्ट्रल वर्क को रिमूव करना शुरू कर दिया और सोलो परफॉर्मेंस उन्होंने देना शुरू कर दिया। At the end of her three years course she had captured most of the top reward. तो देखिए उन्होंने तीन साल का कोर्स किया, उसमें उन्होंने सबसे ज़्यादा अवार्ड हासिल किए, सबसे टॉप अवार्ड उन्होंने वहाँ पर लिए। And for all this Evelyn would not accept any hint of heroic achievement. तो देखिए अब इस कार्य के लिए जो इवलिन थी उन्होंने किसी भी उपलब्धि का संकेत स्वीकार नहीं किया। वो उनका मानना क्या था, उनका मानना था इफ़ यू वर्क हार्ड, अगर तुम कठिन परिश्रम करते हो, and know where are you going, और तुम्हें ये पता है कि तुम कहाँ जा रहे हो, यू विल गेट देयर, तो तुम वहाँ पर पहुँच जाओगे। And she got right to the top, और इस तरह से वो भी एक शीर्ष पर यानी कि ऊंचाई पर पहुंच जाती हैं। The world's most sought after multi persuasion percussionist with a mastery of some thousand instrument and hectic international schedule. तो देखिए उन्होंने अलग अलग तरह के यंत्रों को बजाना सीख लिया था और जो सबसे प्रसिद्ध वादक थे उन्हें बजाना सीख लिया था और ऐसे ही कुछ और हजारों यंत्र थे जिन पर उन्होंने महारत हासिल कर दी थी। और वो निरंतर क्या कर रही थी, जो इंटरनेशनल हाँ जो इंटरनेशनल शेड्यूल्स थे उन्हें उसने अटैम्प्ट करना शुरू कर दिया था और उन कार्यक्रम के माध्यम से वो काफ़ी शिखर पर, काफ़ी ऊंचाई पर पहुँच गई थी। नेक्स्ट पढ़ते हैं। It is intriguing to watch Evelyn function so effortlessly without hearing. तो देखिए यहाँ पर जो नैरेटर होते हैं अब वो बात कर रहे हैं और वो बता रहे हैं कि इवलिन बिना सुने आराम से अपना प्रदर्शन प्रस्तुत करती थी। In our four hour discussion she never missed a word. तो देखिए वो कहते हैं कि हमारा जो है दो घंटों तक डिस्कशन चला, लेकिन वो उसने उन्होंने एक वो एक भी शब्द नहीं चूकी। Man with bushy beard give me trouble she laughed. वो हंसते हुए कहती हैं कि जो घनी दाढ़ी वाले लोग होते हैं ना वो मुझे परेशानी देते हैं। It is not just watching the lip, it is the whole face, specially the eyes. तो देखिए नैरेटर यहाँ पर बता रहे हैं कि उन्होंने हमसे बातें की, उन्हें देखकर वो कहते हैं कि मत केवल होठ ही नहीं देखे जाते कि सामने वाला क्या बोल रहा है, पूरे चेहरे पर ध्यान दिया जाता है और स्पेशली आईज को देखा जाता है कि कितना कॉन्फिडेंस सामने वाले में है। She speaks flawlessly with a Scottish lilt. तो देखिए वो जो वो कहते हैं कि बहुत ही फ्लोलेसली यानी कि बिना रुके वो स्कॉटिश बोल पाती थी। My speech is clear because I could hear till I was eleven. वो कहती हैं कि मेरी वाणी बिल्कुल इतनी स्पष्ट इसलिए है क्योंकि मैं जब तक ग्यारह साल की थी मैं तब तक सुन सकती थी। She says but that does not explain how she manage to learn French and master basic Japanese. तो देखिए वो कहते हैं कि यहाँ तक तो ठीक था, चलो वो बोल लेती थी, बहुत ही फ्लूलेसली बोल लेती थी स्कॉटिश, लेकिन ये बताना बहुत ही मुश्किल है कि उन्होंने फ्रेंच और जापानीज़ लैंग्वेज को किस तरह से सीखा, क्योंकि वो कहती हैं तब तक तो वो आसानी से सुन लेती थी तो समझ लेती थी, लेकिन ये कहना मुश्किल है कि किस तरह से उन्होंने फ्रेंच को और जापानीज़ को सीखा था। एज़ फॉर म्यूज़िक, जहाँ तक म्यूज़िक की बात है वो एक्सप्लेन करती हैं, it pours in through every part of my body. वो कहती हैं कि जो म्यूज़िक है ना वो मेरे शरीर के हर एक अंग में बहता है।
It tingles in my skin, वो कहती हैं कि मेरी स्किन में बहता है, मेरे त्वचा में बहता है। माई चिक बोन्स, कहती है मेरी गालों की जो हड्डियां हैं यहाँ पर भी बहता है। And even in my hairs, और, और तो और वो कहती है कि मेरे बालों में भी है। When she plays a play the xylophone she can sense the sound passing up the stick into her finger print finger tips. तो देखिए वो कहती हैं कि जब वो जिलोफोन को बजाती थी तो वो साउंड को सेंस कर पाती थी। किसके माध्यम से? अपने फिंगर टिप से। जो उन्होंने स्टिक पकड़ी हुई होती थी ना, उससे वो जो वाइब्रेशन होती थी तो वो फिंगर टिप से उस साउंड को सेंस कर पाती थी। By leaning against the drum, जब वो ड्रम पर झुकती थी, she can feel the resonance flow into her body. तो देखिए उस साउंड को वो महसूस कर पाती थी कि किस तरह से वो फ्लो कर रहा है उनकी बॉडी में। On the wooden platform of she remove her shoes so that the vibration pass through her bare feet and up her legs. तो देखिए जब वो किसी भी लकड़ी के प्लेटफॉर्म पर होती थी तो वो अपने जूतों को रिमूव कर देती थी और जो वाइब्रेशन होती थी वो उनके बेयर फीट से लेकर उनके लेग्स तक पहुंच जाता था। Not surprisingly, even sorry Evelyn delights her audition audition. तो देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि इसमें आश्चर्य की कोई बात नहीं है कि जो इवलिन थी वो जो उनके सुनने वाले थे वो उनको प्रसन्नता देती थी। In 1991 she was presented with the Royal Philharmonic Society prestigious soloist of the year award. तो देखिए यहाँ पर soloist of the year award भी उन्हें दिया जाता है। किसके द्वारा? फिलोहार्मोनिक सोसाइटीज़ के द्वारा उन्हें सम्मानित किया जाता है soloist of the year award से। Says master percussionist James Ballads, God may have taken her hearing but he has given her back something extraordinary. तो देखिए यहाँ पर एक ढोल वादक थे जिनका नाम था जेम्स बैलेट्स। तो देखिए वो कहते हैं कि भगवान ने उनके सुनने की क्षमता को ले लिया है लेकिन उन्हें वापस में कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिया है। What we hear, जो हम सुनते हैं ना, सी फील्स, वो उसे महसूस करती हैं, far more deeply than any of us, मतलब उससे ज़्यादा गहराई से वो उसे सेंस करती हैं, जितना हम मतलब सुन के भी सेंस नहीं कर पाते उससे ज़्यादा डीपली वो उसे सेंस करती हैं। This is why she expresses music so beautifully. और वो कहते हैं कि और यही कारण है कि वो म्यूज़िक को इतना ब्यूटीफुली एक्सप्रेस कर पाती हैं। Evelyn confess confesses that she is something of a workaholic, I have just got the work. तो देखिए इवलिन जो है, इवलिन स्वीकार करती हैं कि वो एक ऐसी इंसान है जिनको काम से, जिनको काम से रोकना बहुत ही मुश्किल है। I have just got to work, वो कहती हैं कि मुझे अभी काम मिला है। Often harder than classical musician, और वो कहती हैं कि वो शास्त्रीय संगीतज्ञों के कार्य से भी कठिन है। But the rewards are enormous, लेकिन वो कहती हैं कि उसके जो पुरस्कार हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा बड़े हैं। Apart from the regular concerts, Evelyn goes sorry Evelyn also gives free concerts in prisons and hospitals. तो देखिए जो इवलिन थी वो रेगुलर लगातार गोष्ठियाँ करती रहती थी, वो प्रिजन में हॉस्पिटल में लगातार अपनी ऑडियंस देती रहती थी। हम्म। She also gives high priority to classes for young musician. तो देखिए वो किसको ज़्यादा सबसे ज़्यादा महत्व देती थी, जो यंग म्यूजिशियन थे उनको बहुत ज़्यादा महत्व देती थी। Ann Richlin of the Beethoven Fund for the Deaf Children says. तो देखिए बहरे बच्चों के बीटोवेन कोष की एक एन रिचलिन कहती हैं, she is shining inspiration for the deaf children, कि वो बहरे बच्चों के लिए आशा की प्रेरणा है। वो कहती हैं they see that there is nowhere that they can not go. वो कहती हैं कि ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ पर वो नहीं जा सकते, मतलब ऐसा नहीं है कि वो डीफ हैं तो वो कुछ नहीं कर सकते, नहीं, ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ पर वो नहीं पहुँच सकते हैं। लास्ट पैराग्राफ को यहाँ पर देखते हैं। Evelyn Glennie has already accomplished more than most people twice her age. तो देखिए यहाँ पर बताया गया है कि जो इवलिन ग्लेनी है वो मतलब उनसे पहले बहुत सारे लोग हैं जो उनसे ज़्यादा दुगनी उम्र के हैं, जो म्यूजिशियन हैं, उनसे ज़्यादा उन्होंने सफलता हासिल कर ली है। She has brought percussion to the front of the orchestra, और उन्होंने क्या किया, जो ढोल वादन है ना उसे ऑर्केस्ट्रा से आगे रख दिया, मतलब उससे आगे बढ़ा दिया। And demonstrated that it can be very moving, और वो जो है प्रदर्शन करके उन्होंने दिखाया कि जो ढोल वादक है वो बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली है। She has given inspirations to those who are handicapped, वो उनके लिए प्रेरणा बनी जो विकलांग हैं। People who look to her and say if she can do it I can. तो देखिए जो लोग उन्हें देखते हैं वो क्या कहते हैं, अगर ये ऐसा कर सकती हैं तो हम भी कर सकते हैं। And not at not the least she was given enormous pleasure to millions. और इसमें भी कोई शक की बात नहीं है, कोई संदेह नहीं है कि उन्होंने लाखों लोगों को बहुत अधिक प्लेजर दिया है, बहुत ज़्यादा सुकून दिया है। तो देखिए ये है आपकी बहुत ही प्यारी सी इंस्पिरेशन देने वाली एक स्टोरी, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है और जो डिसेबल बच्चे हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा प्रेरणा देने वाली है। आई होप सभी आपको अच्छे से पूरी स्टोरी समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए bye bye and take care.